जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर और आप देख रहे हैं स्वास्थ्य विभाग में सत्तर हज़ार पदों पर छः माह में होगी बहाली। यानी कि स्वास्थ्य विभाग में भिन्न भिन्न पदों पर सभी देखेंगे कि कौन कौन सा पद है, क्या है, कैसे है, किसका क्वालिफिकेशन कितना है, कौन मैट्रिक पर है, कौन इंटर पर है और कौन ग्रेजुएशन पर, कौन अदर डिग्री पर है। इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखेंगे। सबसे पहले बता दें, स्वास्थ्य विभाग में सत्तर हज़ार पदों पर छः माह में एक टारगेट दिया गया है कि छः माह के अंदर इस बहाली को पूरा करना है। तो आप इसलिए देखें कब तक vacancy आएगी, क्या होगी, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको मिल जाएगी। और एक बात आपसे बता दें, यदि आप Exam Tour पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। किसी भी स्ट्रीम से आते हैं तो ये आपके लिए वीडियो बहुत महत्वपूर्ण हो जाएगा। आ, सबसे अधिक पैंतीस हज़ार एन एम की होगी, जिसमें सत्तर हज़ार में पैंतीस हज़ार केवल और केवल ए एन एम की बहाली होगी। बाकी सब अलग अलग स्टाफ के होंगे, जिसमें ग्रुप डी भी हो सकता है और ये ग्रुप सी भी हो सकता है और कंप्यूटर चालक भी होते हैं, सभी भी हो सकते हैं। इसलिए अंत तक वीडियो को जरूर देखेंगे। चलिए देखते हैं। नौकरी का इंतजार कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। बिहार सरकार स्वास्थ्य विभाग में सत्तर हज़ार पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू करेगी। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अमृत प्रत्युत प्रत्यूष अमृत ने इसकी जानकारी दी। सॉरी प्रत्यय अमृत ने इसकी जानकारी दी। आ, उन्होंने कहा कि अगले छः महीने में स्वास्थ्य विभाग में सत्तर हजार पदों पर नियुक्ति होगी। प्रत्यय अमृत जी जो मुख्य सचिव हैं, उन्होंने इसकी जानकारी दी। सबसे पहले बता दें, थोड़ा सा ध्यानपूर्वक देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। आ, और आगे आएँ तो इसमें देखें, सत्तर हज़ार पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी करेगी। अपर मुख्य सचिव ने शनिवार को Indian association of <coughs> prevention and social medicine Bihar chamber की ओर से गांधी मैदान में, यहाँ पे देखेंगे, गांधी मैदान में स्थित ज्ञान भवन में एक कार्यक्रम, एक दिवसीय सेमिनार के उद्घाटन के दौरान इसकी घोषणा की। उन्होंने घोषणा की है, तो इस बात को ध्यान देंगे। वहाँ पे गए हैं तो ये बात बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। ग्यारहवां आई ग्यारहवां I S P S S M Bihar chamber के इस वार्षिक अधिवेशन के दौरान उन्होंने कहा कि इसमें सबसे अधिक करीब पैंतीस हज़ार एन एम के पद शामिल है। इसके अलावा डॉक्टर, टेक्नीशियन समेत अलग अलग पदों भी शामिल किया जाएगा। इसके लिए जल्द ही विज्ञापन निकाला जाएगा। इसकी तैयारी विभाग में चल रही है। यह कार्यक्रम P M C H community medicine विभाग की अध्यक्ष डॉक्टर रश्मि सिंह की देखरेख में हुआ। इस सेमिनार में एक मंच पर करीब तीन सौ डॉक्टर शामिल हुए। थोड़ा सा ध्यानपूर्वक देखेंगे, एक मंच पर करीब तीन सौ डॉक्टर शामिल हुए। और आपसे बता दें, इसका संपूर्ण जानकारी आपको मिल जाएगा। सभी लोगों का एक ही है, एक ही उद्देश्य है ताकि स्वास्थ्य विभाग को सुधार किया जाए। स्वास्थ्य विभाग में बहुत सारा चीज़ का व्यवस्था किया जाए, जबकि अभी स्वास्थ्य विभाग में अभी बहुत सारा चीज़, पटना मेडिकल कॉलेज अस्पताल में बहुत सारा समस्या है। उस समस्या को दूर करने के लिए सभी लोग एकत्रित हुए। इसको ध्यान में रखते हुए ये जो vacancy निकाली जाएगी भिन्न भिन्न स्टाफ पर और सभी लोगों के लिए है, इसलिए आप लोग अभी से तैयारी में लग जाए। सबसे पहले बता दें, कि जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं आ, उन सभी विद्यार्थियों के लिए अगर आपके पास कोई एक्स्ट्रा डिग्री है तो अच्छा बात है, यदि एक्स्ट्रा डिग्री नहीं है कहीं से आपके पास, कहीं कहने का अर्थ हुआ कि यदि आप एक साल छः माह कोर्स करते हैं, अगर एक्स्ट्रा डिग्री मिलता है तो वो अच्छी बात है, करना चाहिए। वो कंप्यूटर में हो सकता है, टेक्नीशियन लैब में हो, लैब का हो सकता है, एक्सरे वाला हो सकता है, ये सब भी करके रखना चाहिए। चूँकि देखिए आप कोई भी आप vacancy देख रहे हैं तो डायरेक्ट केवल और केवल इंटर या ग्रेजुएशन या मैट्रिक पर नहीं दिया जा रहा है, बल्कि उसमें कुछ एक्स्ट्रा डिग्री लगा दिया जाता है। यदि आप आईटीआई कर लेते हैं तो भी अच्छा है, यदि आप लाइब्रेरियन कर लेते हैं तो भी अच्छा है, यदि आप टेक्नीशियन का कोई डिग्री हासिल कर लेते हैं तो भी अच्छा है, यदि आप कंप्यूटर में टाइपिंग कर लेते हैं तो ये इस तरीक़ा से आप लोगों को कर लेना चाहिए, ताकि आपका जो ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसमें आप लोग देखते हैं कि जब ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम जिन बच्चों का फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाता है उनके पास कोई डिग्री डिप्लोमा नहीं रहता है, और हम लोग जो हैं वह दो तीन साल चार साल इसी में समय दे देते हैं। तो इसमें भी प्रयास करें कि कम से कम एक डिग्री आपके पास हो, तैयारी के साथ साथ ये सब भी ध्यान में रखना चाहिए। यदि कुछ भी नहीं है तो कम से कम बीएड आप ज़रूर कर लें, किसी तरीक़ा से व्यवस्था करके बीएड कर लें। बीएड भी नहीं हो पा रहा है तो डीएलएड कर लें। और आपसे बता दें, जो बच्चे बोलेंगे कि अर्थ की कमी है तो उनको मैं बता दूं, बिहार सरकार आप लोगों को पैसा देती है। यदि आप चाहते हैं बीएड और डीएलएड करना तो आप अच्छा से तैयारी किए हैं अगर जनरल कंपटीशन का, तो सरकारी कॉलेज मिल जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगा, उसमें बहुत कम खर्च में। तो ये सब पर ध्यान देना चाहिए और अच्छा से तैयारी करना चाहिए ताकि कभी भी आपको किसी प्रकार का कोई दिक्कत ना हो। तो जय हिंद, जय भारत, जय युवा।